तो है गाइस विल्कम बैक टू मैं चैनल तो कैसे हैं आप सब आई होप कि आप सब अच्छे हैं खैरियास से हैं आज हम आए एक ऐसी रिसीपी लेकर के जो जिसमें ना तो गैस वान करना है ना मेवा चाहिए ना घी चाहिए बिल्कुल इसली आप लोग इसे अपने घर पर ब पहुच सके तो सबसे पहले हम लेंगे मलाई मलाई को ले लेना है दो चम्मच यह हम लोग ने घर पर मलाई निका ली थी उसके बाद हम इसमें एट करेंगे शक्कर पाउडर अगर आपके पास शक्कर पाउडर आवेलेबल नहीं है तो आप शक्कर को जार में डाल करके पी बिल्कुल ऐसी है आप लोग भी करना तो इसको इस तरीके से पूरा मेल्ट कर लेना है दिन हम एक जार में एड़ करेंगे बड़ी बादाम, नौ से दस बादाम ले लेना आप लोग, उसके बाद हम उसमें डालेंगे काजू, आप लोग ऐसे नारियल पौरर लेकिन नारियल पौरर जो जार में टाल करेंगे भी मिक्स कोदें है, नही है लोग जाप आप लेंगे, उसके बाद नहीं दाऴ किया लोग भी लिखनाने इसमें मिक्सट कर लेहों के रही है चाहिए गए लिए जैसे यार्च SEN भी कुणने अब Salam से इस तरीके से square shape में कर लेंगे और square shape में करने के बाद हम इसमें add करेंगे तबक आप लोग market में बहुत आसानी से मिल जाएगा तो आप लोग लेकर के तबक इसको अच्छे से लगा लेना इससे इलकुल बाहर जैसा लएगा देखने में इसको तो गाइस तबक लगाने के बाद हम इसको अच्छे से square shape में बरफी के तरह cut कर लेंगे तो इस तरह के से cut कर लेना आपको देखिए हम लोग कैसे करने पर इसको दिखता होगा इस कि यह कितना सॉफ्ट सा बना है और हम लोग तो जाधा तर ऐसा काम करना पसंद करते मेहनत ज्यादा ना हो और जिसमें गैस नहीं आउन करना कुछ एड्ड नहीं करना ज्यादा मेहनत नहीं तो एक बार तो बनाना बनता है तो guys आप लोग अपने घर पे वे ट्राई करो बहुत एजी मिठाई है यह बहुत एजी इसमें कुछ भी नहीं करना है और गाइज उम्मीद करते हूं कि आपको मारी वीडियो पसंद आई होगे अगर आपको मारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरू करना और अपने दोस्तों में गाईज शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में